Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 10 circle से Theorem 10.8 करेंगे। The angle subtended by an arc at the centre is double the angle subtended by it at any point on the remaining part of the circle. Theorem कहती है कि किसी आर्क से, सर्कल के ऊपर किसी आर्क से जो एंगल सेंटर पे बनता है ना, वो डबल होता है उस एंगल से जो किसी और पॉइंट के ऊपर बनता है। फिगर में आप देख रहे हैं ये एक सर्कल है, ओ इसका सेंटर है और ये जो PQ है ये मैंने आर्क ली हुई है। तो इस PQ आर्क से एक एंगल तो बन रहा है सेंटर पे, वो कौन सा है, POQ, ये वाला, और एक बन रहा है PAQ, ये किसी अदर पॉइंट पे बना हुआ है, सर्कल के ऊपर ही है, सेंटर से अलग किसी पॉइंट पे बना हुआ है सर्कल के ऊपर। तो जो सेंटर वाला एंगल होता है ना, ये इसका डबल होता है, यानी angle POQ is double of PAQ। ये Theorem होती है, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आने वाली एक्सरसाइजेज में। तो हमें इसको प्रूफ करना है। तो प्रूफ करने के लिए सबसे पहले इसमें छोटी सी कंस्ट्रक्शन करनी पड़ेगी कि A और O इसको इस तरह से ज्वाइन करते हुए बाहर तक चले जाना है। उसके बाद यहाँ पे कुछ एंगल्स बन रहे हैं, इनके नाम मैंने ऑलरेडी ले लिए हैं। ये 1 रख लिया, ये 2 रख लिया, ये 3, ये 4 और ये 5। अब ये जो दो ट्राइंगल आपको दिख रहे हैं ना, इनको बारी-बारी आपको लेना है। मैं पहले राइट वाला ट्राइंगल ले लेता हूं और राइट ट्राइंगल के अंदर मैं क्या लिख सकता हूं, in triangle A O Q, A O Q के अंदर ये जो एंगल 1 है ना, ये बराबर होगा एंगल 2 प्लस एंगल 3। क्यों? क्योंकि किसी भी ट्राइंगल के अंदर जो उसका एक्सटीरियर एंगल होता है ना, जो बाहर को किसी एक साइड को बढ़ाकर अगर हम एंगल बना देते हैं तो वो एक्सटीरियर एंगल बोला जाता है। यहां भी ऐसा ही हो रहा है, AO को बढ़ाकर आगे निकाल दिया तो ये एंगल 1 जो है इस ट्रायंगल का एक्सटीरियर एंगल हो गया। अब एक्सटीरियर एंगल बराबर होता है sum of opposite interior angles के। तो exterior angle of triangle is equal to sum of its interior opposite angles. तो एंगल 1 की वैल्यू हो जाएगी एंगल 2 प्लस एंगल 3। इसके बाद क्योंकि आपको पता है कि AO और OQ ये दोनों के दोनों सेम रेडियाई हैं, सर्कल सेम है तो रेडियस में लेंथ में बराबर होंगे, तो इन दोनों की साइड आपस में बराबर होगी। तो हम लिखेंगे OA is equal to OQ, reason radii of same circle, अब ट्राइंगल के अंदर जब ये दो साइड्स बराबर हो गई हैं तो इनके सामने के एंगल भी बराबर होंगे। तो angle two is equal to angle three. जब किसी ट्राइंगल के अंदर दो साइड्स आपस में बराबर हो, आइसोस्केलस ट्राइंगल होता है वो, तो बराबर वाली साइड्स के सामने के जो एंगल्स होते हैं वो भी बराबर होते हैं। और यहाँ पर इन साइड्स के सामने आ रहे हैं एंगल टू और एंगल थ्री। रीजन भी लिखना, angles opposite to equal sides are equal. अब ऊपर देखिए, ऊपर आपने लिखा हुआ है angle one is equal to, ऊपर से लेते हैं तो from above angle one is equal to angle two plus angle three. और यहाँ पे मैंने ये दिखा दिया है कि टू और थ्री आपस में बराबर है, तो मैं दोनों की जगह पे मैं टू रख लेता हूँ। तो angle one is equal to two को तो मैं टू ही रखूंगा और एंगल थ्री को मैं एंगल टू लिख लेता हूँ। अब एंगल वन मेरा हो जाएगा ट्वाइस ऑफ एंगल टू। यहाँ पे ध्यान आपको ये रखना है कि ये जो आप ट्वाइस लेंगे ना, जहां आप सेम रखेंगे, ये वही वाला एंगल रखना जो आपके यहाँ आ रहा है, जो ऊपर चोंच वाले ट्रायंगल में आ रहा है ना एंगल में, इसी को लेना आप, क्योंकि आपको दिखाना क्या है, आपको ये दिखाना है कि angle one plus angle four A, A P O Q हो जाएगा, और टू और फाइव ये ऊपर वाले इसके लिए यूज हो जाएंगे। तो जानबूझ के आपको ये ध्यान रखना है कि ट्वाइस वहां उसी को लेना है जो आपके इस वाले एंगल में आ रहा है। अब जिस तरह से आपने इस वाले ट्रायंगल के अंदर एंगल वन को बराबर दिखा दिया ट्वाइस ऑफ एंगल टू, बिल्कुल same to same similarly in triangle A O P, A O P के अंदर जो एंगल फोर है ना, ये ट्वाइस ऑफ एंगल फाइव के बराबर हो जाएगा। और इस रिजल्ट को मैं नंबर वन रख लेता हूं और इसको मैं नंबर टू रख लेता हूं। ये आपको पूरा करके दिखाना नहीं है। जब कोई चीज़ बिल्कुल एग्जैक्टली सेम स्टेप्स होते हैं तो ज्योमेट्री में आप उसे सिमिलरली करके लिख सकते हैं। यहाँ भी तो बिल्कुल सेम ऐसे ही हो रहा है। तो नंबर वन और नंबर टू से मैं रिजल्ट निकालूंगा अब। तो एडिंग वन एंड टू दोनों को ऐड करते हैं तो लेफ्ट वाली चीज़ लेफ्ट में जुड़ेगी, यानी इसका एंगल वन और ये एंगल फोर। राइट वाली चीज़ें राइट में जुड़ेंगी, twice of angle two plus twice of angle five. Result निकाले, वन प्लस फोर, फिगर में देख लीजिए आप, वन प्लस फोर क्या बन रहा है, पी ओ क्यू, तो एंगल पी ओ क्यू बन गया। यहां पर टू कॉमन आ रहा है, मैं कॉमन ले लेता हूं और ब्रैकेट में angle two plus angle five. Next step में टू का two, two plus five, figure में देख लीजिए, टू प्लस फाइव क्या बन गया, पी ए क्यू, तो ये पी ए क्यू बन गया।
यही आपको इसके अंदर शो करना है कि जो सेंटर वाला एंगल है, सेंटर पे एंगल है पी ओ क्यू, वो बराबर है जो अदर पार्ट पे एंगल है उसके डबल के। तो ये शो हो गया। तो इस तरह से आप इस थ्योरम को प्रूफ कर सकते हैं अगर ये पेपर में आती है। अब इसके बाद कुछ जो थ्योरम्स हैं उन्हें भी करते हैं इसी वीडियो में। Theorem 10.9, angles in the same segment of a circle are equal. बात समझिए, सेगमेंट, सेम सेगमेंट का मतलब है ये सर्कल है, ये मैंने एक यहाँ पर कॉर्ड डाल दी, तो कॉर्ड से जो सर्कल है ना वो दो चीजों में बढ़ जाता है, उन्हें हम सेगमेंट बोलते हैं। तो मान लीजिए ऊपर वाला सेगमेंट है, ये नीचे वाला सेगमेंट है। अगर मैं इस सेगमेंट के अंदर एंगल्स बनाता हूं, यहां से मैंने ये बना दिया एंगल पी, ये मैंने क्यू बना दिया, ये एक और बना दिया मैंने आर। तो ये ऊपर वाली मेजर सेगमेंट है ना, सेम सेगमेंट के अंदर मैंने क्यू आर पी ये तीन एंगल बना दिए। तो इन तीनों का जो मेजरमेंट है ना वो एग्जैक्टली बिल्कुल सेम होगा। इसी तरह से अगर मैं नीचे वाले सेगमेंट में कोई एंगल बना देता हूं, यहां पर फॉर एग्जांपल ए, फिर यहां से मैंने ये बी बना दिया, तो ए और बी मेजरमेंट में बराबर होंगे। ये थ्योरम बोलती है। Theorem 10.10, if a line segment joining two points subtends equal angles at two other points lying on the same side of the line containing the line segment, the four points lie on a circle, bracket में लिखा हुआ है दे आर कॉन्साइक्लिक। इसको थोड़ा ध्यान से समझें, इसका मीनिंग क्या है थ्योरम का। कोई सर्कल है, ये कोई लाइन सेगमेंट है, इस लाइन सेगमेंट के सेम तरफ यानी कि सेम साइड या इधर चाहे इधर कोई दो एंगल बने हुए हैं, मान लीजिए P और ये Q बना हुआ है और P बराबर एंगल Q के है। तो ये जो चार पॉइंट है, मान लीजिए ए बी है ये लाइन सेगमेंट, तो ए बी तो लाइन सेगमेंट थी, इसके एक ही तरफ सर्कल के अंदर एंगल P बना है और एंगल Q बना है और ये दोनों के दोनों बराबर भी हैं, ऐसा दिया हुआ है। तो चारों के चारों point A B Q P ये लाई ऑन अ सर्कल, ये सर्कल के ऊपर ही लाई करेंगे। ऐसा नहीं है कि P तो यहां बन रहा है और एंगल Q बाहर बन जाए। अगर बाहर बनेगा तो फिर वो इक्वल नहीं हो सकता, अंदर भी बनेगा तो भी इक्वल नहीं हो सकता। ये बराबर तभी होंगे जब बिल्कुल एग्जैक्ट सर्कल के ऊपर लाई करेंगे। और जब ये सर्कल के ऊपर लाई करेंगे, ये तो सर्कल के ऊपर लाई करेंगे क्योंकि बराबर होंगे, और ए बी लाइन सेगमेंट है, तो चारों के चारों पॉइंट ना ये सर्कल के ऊपर ही लाई करेंगे। और जो चार पॉइंट सर्कल के ऊपर लाई करते हैं उन्हें हम कॉन्साइक्लिक बोलते हैं। कॉन्साइक्लिक मतलब जो सारे के सारे पॉइंट्स सर्कल के ऊपर लाई करें।
नेक्स्ट जो टॉपिक है इसके अंदर ये है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल्स। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल्स अभी जो थ्योरम करवाई है मैंने, यही वाली, इसी से आप समझ गए होंगे कि जो चार पॉइंट्स सर्कल के ऊपर लाई करते हैं वो जो क्वाड्रिलेटरल बन जाएगा वो कॉन्साइक्लिक होगा। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल उसी को बोलेंगे। तो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल वो क्वाड्रिलेटरल होता है जिसके चारों वर्टिसेस सर्कल के ऊपर ही लाई करते हैं। देख रहे हैं ना आप फिगर में, A B C D cyclic quadrilateral है, ए बी सी डी चारों पॉइंट सर्कल को टच कर रहे हैं बिल्कुल। इसी से रिलेटेड आपकी दो थ्योरम्स हैं। Theorem 10.11, the sum of either pair of opposite angles of a cyclic quadrilateral is 180। अगर कोई साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है तो इसके जो अपोजिट एंगल्स होते हैं ना, इनका सम 180 होता है। यानी angle A plus angle C 180 होगा, angle B plus angle D 180 होगा। अब इसी का उल्टा converse, if the sum of a pair of opposite angles of a quadrilateral is 180, the quadrilateral is cyclic. कह रहा है कि अगर कोई भी क्वाड्रिलेटरल है उसके जो अपोजिट एंगल्स हैं उनका सम 180 है तो वो क्वाड्रिलेटरल फिर साइक्लिक ही होगा। तो ये जस्ट इसका उल्टा है। तो ये लास्ट थ्योरम थी, इसके बाद एक्सरसाइज शुरू होंगे। तो एक्सरसाइज के लिए मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।